हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं staad pro tutorial सीरीज, जिसमें आज हम एग्जांपल नंबर 5 करेंगे, वेरिफिकेशन एग्जांपल नंबर 5, जिसका टाइटल है लोकोमोटिव एक्सल। ये एक एक्सल है, एक्सल की तरह एक बीम बना हुआ है, इसमें दो पॉइंट लोड लगे हुए हैं और हमें निकालना क्या है इसमें, deflection and stress for a simple beam. इस बीम के अंदर कितना डिफ्लेक्शन आ रहा है और कितना इसमें स्ट्रेस आ रहा है वो हमें कैलकुलेट करनी है। ये एग्जाम्पल टिमोशेंको है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल बुक से लिया गया है, पेज नंबर 97। और जो प्रॉपर्टीज़ इसमें दी हुई हैं वो दिया हुआ है आपको डायमीटर 10 इंचज़, यानी कि सर्कुलर है, और इसके ऊपर जो पी लोड लगा हुआ है वो लगा हुआ है 2600 पाउंड, और जो इलास्टिक मॉडुलस है थर्टी इंटू टेन की पावर सिक्स पी एस आई है। लेंथ जो गिवन है इसकी 13.5 इंचज़ है दोनों साइड में, और बीच में जो आपका स्पैन है वो 59 इंचज़ का है। यहाँ पे रिजल्ट गिवन है, स्ट्रेस है 3575 किप्स और इसमें डिफ्लेक्शन है 0.01040 इंचज़। staad pro का भी रिजल्ट दिया हुआ है, मैनुअली भी दिया हुआ है। अब हमें कैलकुलेट करना है कि हमारा क्या आता है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने staad pro में न्यू वेरिफिकेशन एग्जांपल 5 यूनिट ले लेते हैं हम, inches and pound. Next finish. सबसे पहले हमें एक नॉट बनाना है यहाँ पे, फिर ग्रिड को क्लोज कर देना है, फिर नॉट कर्सर से हमें इस जॉइंट को सिलेक्ट करना है और उसके बाद ट्रांसलेट रिपीट टूल से हमें पहले प्रॉब्लम में देखते हैं। 13.5 इंचेस, 59 और 13.5 इंचेस, 3 स्टेप्स हैं। एक्स डायरेक्शन में 3 स्टेप। फर्स्ट स्टेप है आपका 13.5 inch, then 59 inch, then 13.5 inch. Link okay. Front view से सेंटर कर लेंगे इसको। उसके बाद दो सपोर्ट लगी हुई है, पिन सपोर्ट, पिन सपोर्ट लगा दे। उसके बाद दो पॉइंट लोड लगे हुए हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हम लोड एंड डेफिनेशन में एक लोड केस बनाते हैं, डेड, डेड पे क्लिक करके ऐड करेंगे, नोडल लोड लेंगे, एफ वाई 2600 और 1000 चेक कर लेते हैं। माइनस फॉर डाउनवर्ड, प्रॉब्लम में है आपका 26,000 पाउंड, तो माइनस 26,000 ऐड क्लोज, ये आपका लगेगा दोनों जॉइंट्स पे।
उसके बाद हम प्रॉपर्टी देखते हैं, इलास्टिक मॉडुलस और सर्कुलर पाइप है ये, जिसका डायमीटर है टेन इंचेस। तो इन्होंने जो प्रॉपर्टी दी है वो दी है member property table set pipe, table से लिया है सेट पाइप जिसका टेन डायमीटर लिया है। तो प्रॉपर्टी में जाएंगे, सेक्शन डाटाबेस, यहाँ पे अमेरिकन ही ले लेते हैं पाइप, और पाइप जिसका डायमीटर है टेन इंचेस, ऐड क्लोज, इसको असाइन कर देते हैं। ओके, ये भी हो गया है। उसके बाद इलास्टिक मॉडुलस चेक कर लेते हैं जो उन्होंने गिवन है थर्टी इंटू टेन की पावर सिक्स। तो एडिटर में जाएंगे, जो इलास्टिक मॉडुलस है इन्होंने थर्टी लिया है, यहाँ पे टू पॉइंट नाइन है और ये हो गया थर्टी। सेव करके क्लोज, बस इतना ही। उसके बाद प्रिंट ऑल, ऐड, क्लोज और एनालाइज, डन। सबसे पहले हम देखते हैं रिएक्शंस, सॉरी डिफ्लेक्शन। डिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है, पहले इस डिफ्लेक्शन को ठीक करते हैं, यानी कि इस ग्राफ को। तो यहाँ स्केल्स में जाएंगे, स्केल अप्लाई टू इमीडिएटली और डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू को और बढ़ाएंगे। ये है डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू को रिजल्ट में जाके व्यू वैल्यू डिस्प्लेसमेंट आ रहा है हमारा मैक्सिमम इतना एम एम, इतना ज़्यादा आ रहा है, इंटू टेन की पावर थ्री, तो मैक्सिमम आ रहा है वन पॉइंट। ये देखते हैं प्रॉब्लम में कहाँ दिया हुआ है। Determine the maximum stress locomotive axle as well as deflection at the middle. तो मिडल में कितना डिफ्लेक्शन आ रहा है हमारा, one point five six point three three into ten के पावर थ्री एम एम। तो इसको कन्वर्ट करके देखते हैं इंचीज़ में, M M convert to inches, तो कितना है हमारा एम एम, one five six zero, ये आ रहा है सिक्सटी वन इंच। और प्रॉब्लम में इसका आंसर क्या है, zero point zero one zero three seven. अब इस प्रॉब्लम में ये गिवन नहीं है कि इन्होंने इंचीज़ में लिया है किस में लिया है रिजल्ट। और ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड क्या है आपका एल बी एफ, ओके। और ये I think आ रहा है आपका फीट में, फीट में आ रहा है तब भी हमारा ये बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो चेक करते हैं क्या है ये। सबसे पहले हम प्रॉब्लम के एल वन इतना, L two thirty fifty nine ठीक है, ई की पावर ये भी ठीक है आपका, दस इंच डायमीटर ये भी ठीक है, पिन सपोर्ट ये भी ठीक है, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड ये भी ठीक है आपका।
एक बार चेक करते हैं हम लोड्स, 26,000 भी ठीक है। ई हमने ठीक कर लिया है। प्रॉपर्टी देखते हैं, प्रॉपर्टी में क्या गड़बड़ हो सकती है। हम्म, अच्छा यहाँ पे देखिए इन्होंने एस टी पाइप दिया हुआ है 10 आउटर डाया, ओ डी मतलब आउटर डाया और I D मतलब इनर डाया 0। क्या हमारे भी यही दिया हुआ है? हमने एडिटर में जाते हैं, S T pipe O D outer dia दिया 10, इनर डाया 0 कर देते हैं, इनर डाया 0। ई हमारा ठीक है, सेव। अब एनालाइज करते हैं डिफ्लेक्शन, पोस्ट प्रोसेसिंग में जाएंगे और हम result, view value, beam result. Deflection आ रहा है point two six three M M. इसको आप कन्वर्ट करते हैं इंचेस में, converter, millimetre convert to inches, 0.263, जो हमारा आ रहा है यहाँ पे 0.010, तो लगभग इतना ही आ रहा है डिफ्लेक्शन। अब चेक करते हैं हम स्ट्रेसेस। स्ट्रेसेस के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे बीम पे क्लिक करेंगे और यहाँ स्ट्रेसेस, और यहाँ पर जो टेबल है इसको फुल स्क्रीन करेंगे। यहाँ मैक्सिमम देख लेते हैं कितने है, 24.65 न्यूटन पर एम स्क्वायर, और जबकि हमारे पास किस चीज़ में है, पाउंड पर इंच स्क्वायर, तो कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे हम लेते हैं स्ट्रेस, हमारे पास है मिलीमीटर और न्यूटन, और हमें कन्वर्ट करना है इंचीज़ और पाउंड, तो कितना है हमारा 24.651, ये आ रहा है 3537। इसमें देखते हैं तो ये करेक्ट वैल्यू आ रही है, तो हमारा ये प्रॉब्लम वेरीफाई हो चुका है। तो एक बार और रिपीट करते हैं, हमने सबसे पहले इलास्टिक मॉडुलस चेक किया और डायमीटर पाइप चेक किया, दो चीज़ चेंज की, तब हमारे रिजल्ट एक्यूरेट आ रहे हैं। इसमें दो चीज़ें पूछी थी, स्ट्रेस एंड डिफ्लेक्शन। ठीक है, आप एक चीज़ और कर सकते हैं, यहाँ से इस इनपुट को कॉपी करके पेस्ट करेंगे तो आपको ये मॉडल बना बनाया मिल जाएगा। अगर आपको कोई एरर बार बार आए जा रहा है तो आप चेक कर सकते हो कि आपने क्या गलती की है। एक बार हम इसकी डायमेंशंस और देखते हैं। डायमेंशन के लिए आप सीधा यहाँ पे जाइए और डिस्प्ले, तो ये हो जाएगी डिस्प्ले।
ओके, हमारा यहाँ पे एक जॉइंट्स आ रहा है जो नहीं आना चाहिए था, प्रॉब्लम में देखिए तो नहीं है। तो इस जॉइंट को हटाने के लिए क्या करेंगे, इस पर क्लिक करके ज्योमेट्री मर्ज सिलेक्टेड मेंबर, इस पर क्लिक करेंगे और मर्ज कर देंगे, क्लोज। अब दोबारा से एनालाइज करते हैं, रिजल्ट में कोई चेंज नहीं आएगा। जॉइंट का मतलब उसको फिक्स ही समझता है वो। चेक कर लेते हैं एक बार, deflection result view value beam maximum 0.263 mm आ रहा था, वही हमारा डिफ्लेक्शन है। तो हमारा डिफ्लेक्शन ठीक है। स्ट्रेस भी चेक कर लेते हैं। स्ट्रेस के लिए बीम स्ट्रेस, इसको फुल स्क्रीन किया, यहाँ पे गए हम टैब पर, मैक्सिमम स्ट्रेस 24.61। तो स्ट्रेसेस भी ठीक है। अगर आपको ये वीडियो आपकी हेल्प हुई उस वीडियो से तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपको किस टाइप का ट्यूटोरियल, किस सॉफ्टवेयर का ट्यूटोरियल की ज़रूरत है, तो मैं उस सॉफ्टवेयर पर ट्यूटोरियल बनाऊँगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।